साथियों, आप सभी का इस प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। यहाँ पर हम लोग MPPCS 2020 जिसकी प्रारंभिक परीक्षा 11 अप्रैल 2021 को संपन्न होनी है, उसके लिए टेस्ट सीरीज लगा रहे हैं। और आज के दिन जो टेस्ट सीरीज हम लोग देखेंगे, यह मध्य प्रदेश इंदौर की एक कोचिंग है, Chetan Meena institute for civil services, उनके द्वारा जो टेस्ट सीरीज कराई जा रही है वो टेस्ट सीरीज हम लोग यहाँ पर उसको पूरे व्याख्या के साथ देखेंगे। तो इसको प्रारंभ करते हैं। पहला प्रश्न इसमें कि भारत में गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत विभाग की स्थापना कब की गई? तो इसकी स्थापना जो है आपकी 1982 में की गई थी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस अधिनियम में कोलकाता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना का प्रावधान किया गया था? तो यह जो प्रावधान है आपका वो रेगुलेटिंग एक्ट 1773 के माध्यम से किया गया था। तो इसके तहत कोलकाता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना का प्रावधान किया गया और इसमें एक जो है मुख्य न्यायाधीश, इसके अलावा तीन अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति की गई। जो मुख्य न्यायाधीश थे उनका नाम था एलिजा एम्पे, मतलब एलिजा एम्पे जो है इसके प्रथम मुख्य न्यायाधीश थे। इनके अलावा जो तीन अन्य न्यायाधीश थे उसमें थे चैम्बर्स, लेमेस्टर और तीसरे थे हाइड। इनकी जो ये जो न्यायाधीश होते थे इनकी नियुक्ति ब्रिटिश सम्राट के द्वारा की जाती थी। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न है, संविधान सभा में वयस्क मताधिकार को 15 वर्ष के लिए स्थगित करने की बात किसने कही थी? तो ये मौलाना आजाद के द्वारा यह बात उठाई गई थी कि वयस्क मताधिकार को 15 वर्षों तक के लिए स्थगित कर देना चाहिए, संविधान सभा में यह कहा था। किंतु डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद व डॉक्टर सॉरी पंडित जवाहरलाल नेहरू ने इसे अपनाने का समर्थन किया था। अगला प्रश्न है चौथा, भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने संविधान सभा की मूल संरचना बुनियादी ढांचा सिद्धांत का प्रतिपादन निम्नलिखित में से किस मुकदमे में किया था? तो यह जो प्रतिपादन आपका किया गया वो केशवानंद भारती बनाम जो केरल राज्य था, ये 1973 का वाद होता है, उन्नीस सौ तिहत्तर, नाइनटीन सेवेंटी थ्री का। इसमें भारत के सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा संविधान, संविधान की मूल संरचना के सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया था, जिसका अनुमोदन आगे चल करके मिनर्वा मिल्स जो 1980 का वाद होता है उसमें किया गया। अगला प्रश्न है, अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं, भारत में राष्ट्रपति का निर्वाचन किस प्रकार होता है? प्रत्यक्ष रूप से राज्यसभा के सदस्यों के द्वारा या लोकसभा के सदस्यों के द्वारा या अप्रत्यक्ष मतदान के द्वारा? तो आप देखें राष्ट्रपति का जो चुनाव होता है ये अप्रत्यक्ष मतदान के माध्यम से किया जाता है। ठीक है, अब इस अप्रत्यक्ष मतदान में भी क्या होता है, इसमें अनुपातिक प्रतिनिधित्व जो प्रणाली होती है पद्धति के अनुसार एकल संक्रमणीय मत प्रणाली के द्वारा किया जाता है। इसमें पार्टिसिपेट कौन करते हैं? इसमें लोकसभा राज्यसभा के जो निर्वाचित सदस्य होते हैं, यहाँ ध्यान रखिएगा मनोनीत सदस्यों को जो ये चुनाव में वोटिंग में पार्टिसिपेट नहीं करते। लोकसभा राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य और राज्यों के या ऐसे संघ शासित प्रदेश जहां पे विधानसभाएं हैं वहां के जो निर्वाचित सदस्य होते हैं, विधानसभा विधान परिषद के नहीं, विधानसभा के निर्वाचित सदस्यों के द्वारा इसमें मतदान किया जाता है।
अगला प्रश्न है, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत धन विधेयक को परिभाषित किया गया है? तो अनुच्छेद 110 के अंतर्गत इसको जो है परिभाषित किया गया। वहीं 109 में धन विधेयक के संबंध में विशेष प्रक्रिया के बात कही गई और अनुच्छेद 111 में विधेयक पर अनुमति की बात की गई है। आगे चलते हैं, राज्य सरकार का संवैधानिक प्रमुख कौन होता है? तो राज्य सरकार का संवैधानिक प्रमुख कौन होता है? वो राज्यपाल होता है। संविधान के अनुच्छेद एक सौ चौवन, वन फिफ्टी फोर के वन के अनुसार राज्य की कार्यपालिका शक्ति राज्यपाल में निहित होगी, जिसका प्रयोग वह इस संविधान के अनुसार स्वयं या अपने अधीनस्थ अधिकारियों के द्वारा करेगा। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न, भारत का सुदूरस्थ पश्चिमी बिंदु कौन सा है? तो सुदूरस्थ जो पश्चिमी बिंदु है वो गौर माता, गौर माता या इसे गुहार मोती कहते हैं, जो कि गुजरात में है। वहीं जो पूर्वी बिंदु होगा वो अरुणाचल प्रदेश का किबिथू है और उत्तरी बिंदु जो है ये जम्मू कश्मीर में इंदिरा कॉल है। दक्षिणी बिंदु जो है वो इंदिरा पॉइंट है, इंदिरा पॉइंट है आपका। आगे चलते हैं, श्री हरिकोटा द्वीप कहाँ पे अवस्थित है? तो श्री हरिकोटा द्वीप जो है ये पुलिकट झील के समीप स्थित है। अब ये पुलिकट झील कहाँ है? तो श्री हरिकोटा द्वीप आंध्र प्रदेश में पुलिकट झील के समीप स्थित है। यह पुलिकट झील को बंगाल की खाड़ी से अलग करता है और यह सतीश धवन यहीं पर सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र जहां से आपके सैटेलाइट लॉन्च किए जाते हैं यहीं पर स्थित है। और जो पुलिकट झील है ये आंध्र प्रदेश और आपका तमिलनाडु के मध्य में स्थित है। आगे चलते हैं, राम सेतु या जिसे आदम का पुल कहा जाता है, ये शुरू कहाँ से शुरू होता है? तो ये जो है आपका ये धनुषकोटी, कहाँ से? धनुषकोटी से शुरू होता है। तो भारत के पंबन द्वीप के अंतिम छोर धनुषकोट से प्रारंभ होकर श्रीलंका के मन्नार द्वीप तक एक श्रृंखला में जलीय भाग के रूप में यह विस्तारित है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 11 की तरफ कि भारत के किस राज्य को सिलिकॉन स्टेट के नाम से जाना जाता है? तो जो कर्नाटक है इसे सिलिकॉन स्टेट के नाम से जाना जाता है। कर्नाटक सूचना प्रौद्योगिकी की गढ़, यहाँ पे जो बेंगलुरु है वो सूचना प्रौद्योगिकी गढ़ है, उसके होने की वजह से कर्नाटक को सिलिकॉन स्टेट भी कहा जाता है। इसके अलावा सिलिकॉन वैली जो बेंगलोर है उसे सिलिकॉन वैली ऑफ इंडिया या आईटी कैपिटल ऑफ इंडिया भी कहा जाता है। अगला है, निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? राज्य दिया गया है उसकी राजधानी है, तो त्रिपुरा की राजधानी अगरतला है। मणिपुर की राजधानी आइजॉल नहीं होती है, मणिपुर की राजधानी क्या है? इम्फाल है, जबकि आइजॉल मिजोरम की राजधानी है। वहीं नागालैंड की कोहिमा सही है, अरुणाचल प्रदेश की ईटानगर सही है। तो ये इस प्रकार से सुमेलित कर लिया जाएगा। अगला प्रश्न है, हाल ही में चर्चा में रहा रही कौन सी वनस्पति हाई एल्टीट्यूड क्षेत्रों में इम्यूनिटी को बढ़ाने के काम में आती है? तो ये इसका उत्तर है सोलो। सोलो जो है एक प्रकार की वनस्पति होती है, यह आपके लद्दाख क्षेत्र में पाई जाती है। तो लद्दाख क्षेत्र में हाई एल्टीट्यूड पर पाई जाने वाली वनस्पति है जिसका इस्तेमाल जो है वो इम्यूनिटी बढ़ाने में किया जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से या निम्नांकित में से कौन भारत का सबसे पुराना जल शक्ति उत्पादन केंद्र है? तो जो शिव समुद्रम शक्ति उत्पादन केंद्र था, ये पहला था। तो शिव समुद्रम जल विद्युत का विकास 19वीं शताब्दी के अंतिम दशक में शुरू हुआ था। कर्नाटक के कावेरी पर स्थित, कर्नाटक के कावेरी पर स्थित शिव समुद्रम से, शिव समुद्रम में 1902 में भारत का, एक सेकंड, शिव समुद्रम जो है आपका तमिलनाडु साइड में है और कर्नाटक के कावेरी पर स्थित जो 1902 में भारत का दूसरा सबसे पुराना जल विद्युत संयंत्र लगाया गया था, ठीक है, और जो पहला था वो आपका शिव समुद्रम है। आगे चलते हैं अगला प्रश्न की तरफ। करुणा प्रजाति, करुणा किसकी प्रजाति है, सॉरी वरुणा किसकी प्रजाति है? तो ये सरसों की एक प्रजाति है। सरसों एक तिलहनी फल है। इसके, इसके यदि प्रजातियों के बारे में देखें तो पूसा बोल्ड, पूसा, जय किसान और वरुणा इसकी प्रमुख प्रजातियां हैं। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय डेयरी शोध संस्थान कहाँ स्थित है? तो राष्ट्रीय डेयरी शोध संस्थान जो है हरियाणा के करनाल में स्थित है। कहाँ? हरियाणा के करनाल में स्थित है। इसे वर्ष उन्नीस सौ नवासी, नाइनटीन एट्टी नाइन में डीम्ड विश्वविद्यालय का दर्जा प्रदान किया गया था। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर सत्रह है, निम्न, निम्न में से कौन सी संसार की सबसे बड़ी मैग्नीज की खदान है? तो जो अमापा, अमापा खान जो है ये पूरे विश्व की सबसे बड़ी मैग्नीज की खदान है। यह है कहाँ पे? तो यह दक्षिण अमेरिका में ब्राजील में, ब्राजील में स्थित है। क्योंकि दक्षिण अमेरिका में देखें तो ब्राजील में ही सर्वाधिक मैग्नीज उत्पादन किया जाता है। दक्षिण अमेरिका में, पूरे भारत, पूरे विश्व की बात नहीं की जा रही है। और ब्राजील की अमा, अमापा खान संसार में मैग्नीज की सबसे बड़ी खान है। इसके अलावा जो ईटा बीरा है, ईटा बीरा ब्राजील की प्रमुख लौह अयस्क खदान के खनन केंद्र है। और वहीं पे यदि किम्बरले की बात करें तो उत्पादन की दृष्टि से अफ्रीका में किम्बरले खान व क्षेत्रफल की दृष्टि से अमापा अपामा खान जो है ये सबसे बड़े हीरे की खान है। आगे चलते हैं, मध्य प्रदेश की कुल जनसंख्या में कितना प्रतिशत अनुसूचित जाति के रूप में है? अनुसूचित जाति के रूप में है तो पंद्रह दशमलव छह प्रतिशत। अनुसूचित जातियों की दृष्टि से मध्य प्रदेश का देश में सत्रहवां स्थान है, जबकि यदि अनुसूचित जनजातियों की बात की जाती है तो सर्वाधिक अनुसूचित जनजातियां मध्य प्रदेश में रहती हैं जनसंख्या के दृष्टिकोण से। अगला है, किस देश को यूरोप के खेल का मैदान कहा जाता है? तो स्विट्जरलैंड को जो है यूरोप के खेल का मैदान कहा जाता है। अगला प्रश्न है, सल्तनतकालीन शासन व्यवस्था में दीवाने इस्तिहकाक का पद किससे संबंधित है? तो यह पेंशन विभाग से संबंधित है। जबकि जो दीवाने खैरात था ये दास विभाग से संबंधित था, दान विभाग से, दीवाने खैरात दान विभाग से, दीवाने बंदगान जो है दास विभाग से संबंधित था। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न है, अशोक के किस अभिलेख में कलिंग युद्ध का वर्णन किया गया? तो जो तेरहवां शिलालेख रहा है इसमें कलिंग युद्ध का वर्णन है, जबकि ग्यारहवें शिलालेख में धम्म की व्याख्या की गई है, बारहवें में स्त्री महामात्रों की नियुक्ति एवं सभी प्रकार के विचारों के सम्मान की बात कही गई और चौदहवें शिलालेख में अशोक ने जनता को धार्मिक जीवन बिताने के लिए प्रेरित करने की बात कही है।
अगला प्रश्न है, जिद्दा अवेस्ता किस धर्म की शिक्षाओं का संकलन है? तो यह जो है आपका पारसी धर्म की शिक्षाओं का संकलन है। पारसी धर्म के पैगंबर जरथुस्त्र ईरानी थे और इनका जो पवित्र या धार्मिक ग्रंथ है वो जेदा अवेस्ता इस धर्म का पवित्र ग्रंथ है। और इनके जो ईश्वर हैं ये एक ईश्वर अहूर को मानते हैं। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न है 23, निम्न में से किस शासक द्वारा 40 गुलाम सरदारों का संगठन बनाया गया? तो जो इल्तुतमिश था, इल्तुतमिश के द्वारा जो है 40 गुलाम सरदारों का संगठन बनाया गया था, जबकि और इन्हें तुर्काने चहलगानी के नाम से जाना जाता था। आगे चल करके बलबन द्वारा इस संगठन को समाप्त किया गया था। आगे चलते हैं, सोम प्रकाश पत्रिका के संपादक कौन थे? तो सोम प्रकाश पत्रिका के संपादक ईश्वरचंद विद्यासागर थे। आगे है, वर्तमान में कौन फिक्की के महासचिव नियुक्त किए गए हैं? तो महासचिव तो दिलीप चिनाय नियुक्त किए गए हैं, जबकि इसके जो अध्यक्ष हैं फिक्की के वो कौन है? उदय शंकर हैं। उदय शंकर अध्यक्ष हैं और दिलीप चिनाय जो है फिक्की के महासचिव हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं 26 नंबर, निम्न में से कौन सही सुमेलित नहीं है? तो यहाँ युद्धों का कालक्रम देखना है कि सही सुमेलित किया गया है या नहीं। तो तराइन का युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे में सही है, खानवा का युद्ध पंद्रह सौ सत्ताईस में सही है, घाघरा का युद्ध 1530 में नहीं होता है बल्कि 1529 में होता है, 1530 में नहीं 1529, 29 में होता है, बाबर और अफगानों के मध्य में, जिसमें बाबर जो होता है वो विजयी होता है। वहीं तालिकोट्टा का युद्ध जो है 1565 में होता है। तालिकोट्टा का युद्ध एग्जैक्ट डेट 23 जनवरी 1565, और ये जो इसे इसका जो अन्य नाम है तालिकोट्टा का युद्ध का, बन्नी हट्टी का युद्ध भी कहते हैं, राशि तागड़ी का युद्ध भी कहते हैं। और यह युद्ध जो है जो विजयनगर साम्राज्य था, विजयनगर साम्राज्य और जो वहाँ के अन्य साम्राज्य थे, जिसके एक तरफ विजयनगर साम्राज्य था जिसमें जो नेतृत्व किया था राम राय के द्वारा किया गया था, ठीक है, राम राय के द्वारा किया गया था। दूसरी तरफ बीजापुर, अहमदनगर, गोलकुंडा और बीदर के शासक थे। और ये जो दूसरा वाला ग्रुप था इसमें बरार राज शामिल नहीं हुआ था। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन तुलुव वंश का संस्थापक था? कौन सा, कौन तुलुव वंश का संस्थापक था? तो इसमें सही उत्तर जो है वीर नरसिंह जो है ये तुलुव वंश का संस्थापक था। तो यदि आप विजयनगर साम्राज्य को देखें तो इसमें मेनली चार वंश आते हैं, संगम वंश, शालुव वंश, तुलुव वंश और आरवीडु, यही इनका क्रम है। तो ये क्रम भी कई बार पूछता है। तो इसमें से जो संगम वंश था इसके हरिहर और बुक्का संस्थापक थे, जबकि जो सालुव वंश रहता है नरसिंह के द्वारा स्थापित किया जाता है, आरवीडु वंश को तिरुमल के द्वारा, और आपका जिसकी बात हम लोग तुलुव वंश की कर रहे हैं वीर नरसिंह के द्वारा। तुलुव वंश से ही संबंधित है कृष्ण, कृष्ण देवराय जो हैं वो किसने, ये तुलुव वंश से ही संबंधित रहे हैं, तो इस चीज को भी याद रखिएगा। जबकि बहमनी वंश की स्थापना हसन गंगू के द्वारा की गई थी। और कृष्णदेव राय के बारे में थोड़ा सा और इनकी जो उपाधियां थी पूछी जाती हैं, आंध्र भोज, अभिनव भोज, अभिनव पितामह, यवन राज स्थापनाचार्य, इनकी अन्य उपाधियां भी थीं। आगे चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, कमांड को ले जाने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो कमांड को ले जाने की जो प्रक्रिया है ये फेचिंग कहलाती है। फेचिंग क्या कहलाती है? फेचिंग कहलाती है। 29 पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 29। यह निम्नलिखित में से कौन सा उत्पाद पेंटियम ब्रांड नाम से बेचा जाता है? तो जो माइक्रो प्रोसेसर है ये इस नाम से बेचा जाता है। अगला है, निम्न में से कौन सा एक इनपुट डिवाइस नहीं है? तो इसमें आप देखें आपका माउस है, कीबोर्ड है, बार कोड है, ये सब इनपुट डिवाइस हैं, जबकि जो कार्ड रीडर होता है ये आपका आउटपुट डिवाइस है। ठीक है, ये आउटपुट डिवाइस के रूप में कार्य करता है। अगला है, भारतीय दूरसंचार विनियामक प्राधिकरण अर्थात ट्राई के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो डॉक्टर पी डी बाघेला जो हैं ये इसके वर्तमान अध्यक्ष हैं। अगला है, प्रिवेंटिव डिटेंशन, डिटेंशन के अंतर्गत एक व्यक्ति को बिना मुकदमा चलाए बंदी बनाकर कितने दिनों तक रखा जा सकता है? 3 माह तक बंदी बनाए रखा जा सकता है। तो भारत में निवारक निरोध अर्थात जिसे इंग्लिश में प्रिवेंशन डिटेंशन कहते हैं, इसके अंतर्गत एक व्यक्ति को बिना मुकदमा चलाए अधिकतम 3 माह तक संविधान के अनुच्छेद 22, 22 के पार्ट 4 के तहत जो है बंदी बनाए के अनुसार बंदी बनाकर रखा जा सकता है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन, निम्न से स्मार्ट कार्ड पर क्या लगा होता है? तो स्मार्ट कार्ड पर आपका माइक्रो प्रोसेसर लगा होता है। अगला है, C to C, C to C पर आधारित ई कॉमर्स कंपनी कौन सी है? तो ईबे जो है ये कस्टमर टू कस्टमर कंपनी है। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न है 35 नंबर का, प्रच्छन्न बेरोजगारी एक विशेषता है किस उद्योग की है? तो ये प्रच्छन्न बेरोजगारी जो है आपकी कृषि से संबंधित एक उसकी क्या कह सकते हैं, एक इसकी विशेषताएं कह सकते हैं या उसकी कमियों के अंतर्गत आता है। अगला है, भारतीय अर्थव्यवस्था के उदारीकरण का अग्रदूत किसे कहा जाता है? तो डॉक्टर मनमोहन सिंह को कहा जाता है। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न है, वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर में कितने बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था? कुल 14 बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था। अगला प्रश्न है, किसी राष्ट्र की, किसी राष्ट्र की राष्ट्रीय आय क्या होती है? तो ये उत्पादन कार्यों का जो योगफल होता है, सम ऑफ प्रोडक्शन वर्क्स, वही आपका राष्ट्रीय आय कहलाती है। अगला प्रश्न है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो इसका मुख्यालय मुंबई में स्थित है, दिल्ली मत मारिएगा, मुंबई में स्थित है। अगला प्रश्न है, भारत में सबसे पहले म्यूचुअल फंड प्रारंभ किया गया था किसके द्वारा? यूटीआई के द्वारा। यूटीआई, यूटीआई का पूरा नाम है यूनिट ट्रस्ट ऑफ इंडिया, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ चौंसठ में उन्नीस सौ तिरसठ के अधिनियम के माध्यम से होती है। ठीक है, और इसके द्वारा म्यूचुअल फंड प्रारंभ कब किया गया था? 2003 में।
आगे चलते हैं, आर्थिक समीक्षा 2020-21 में निम्न में से किस क्षेत्र पर, किस एक क्षेत्र पर सर्वाधिक ध्यान केंद्रित किया गया है? तो जीवन और आजीविका, जीवन और आजीविका अर्थात लाइफ एंड लाइवलीहुड पर सबसे अधिक फोकस किया गया है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 42 पर। तो 42 क्वेश्चन नंबर है कि केंद्रीय आम बजट 2021-22 में बीमा क्षेत्र में एफडीआई को उनचास, फोर्टी नाइन परसेंट से बढ़ा कितना किया गया है? तो इसको 74% कर दिया गया है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 43, प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना प्रारंभ कब की गई थी? तो इसको प्रारंभ किया गया था सितंबर 2019 में। 12 सितंबर 2019 को झारखंड की राजधानी रांची से प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना प्रारंभ की गई थी। अगला है इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का प्रारंभ कब किया गया था? तो इसको 1 सितंबर 2018 को इसको प्रारंभ किया गया था। अगला प्रश्न है राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति, यहाँ पे जनजाति की बात की, जनजाति आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो नंद कुमार साई है। कौन है? नंद कुमार साई है। जबकि जो रामशंकर कठेरिया हैं ये राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के हैं। ठीक है, रामशंकर कठेरिया राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के अध्यक्ष हैं। जबकि आबिक सरकार जो है, आबिक सरकार press, press trust of India अर्थात पीटीआई के अध्यक्ष हैं। आगे चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है भारतीय स्टेट बैंक के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो वर्तमान अध्यक्ष यहाँ के हैं जो दिनेश कुमार खारा हैं, दिनेश कुमार खारा अध्यक्ष हैं। जबकि चरणजीत सिंह अत्रा जो हैं ये एसबीआई सीएफओ हैं, जबकि स्वामीनाथन जानकी रमन ये एसबीआई प्रबंध निदेशक हैं। आगे चलते हैं, प्रवासी मजदूरों को रोजगार दिलाने हेतु प्रवासी रोजगार ऐप किसके द्वारा लॉन्च किया गया था? तो यह ऐप जो है अभिनेता सोनू सूद के द्वारा लॉन्च किया गया था। आगे चलते हैं, चंद्रिका प्रसाद संतोखी किस देश के राष्ट्रपति चुने गए हैं? तो ये सूरीनाम के राष्ट्रपति चुने गए हैं। अगला है, निम्न में से किसे एशियाई, एशियाई विकास बैंक जो एडीबी है इसके उपाध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? तो अब अशोक लवासा को, ये मुख्य निर्वाचन आयुक्त थे, इनको चुना गया है। ये निर्वाचन आयुक्त थे, इनको उपाध्यक्ष चुना गया है। अगला प्रश्न है, रामविलास पासवान की मृत्यु के उपरांत रिक्त हुए उपभोक्ता एवं खाद्य मामलों के मंत्री के रूप में किसे अतिरिक्त प्रभारी के रूप में नियुक्त किया गया? यह मंत्रालय किसे अतिरिक्त प्रभार के रूप में सौंपा गया है? तो पीयूष गोयल को सौंपा गया है। पीयूष गोयल जिनके पास, जो कि ऑलरेडी जो है इनके पास आपका रेल मंत्रालय है और ऊर्जा मंत्रालय इन्हीं के पास स्थित है। तो रेल मंत्री तथा वाणिज्य एवं उद्योग मंत्री भी आपके पीयूष गोयल ही हैं। आगे चलते हैं, कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में जनगण मन पहली बार गाया गया था, उसकी अध्यक्षता किसने की थी? तो इसकी अध्यक्षता जो है पंडित विशन नारायण धर के द्वारा की गई थी। और यह अधिवेशन जो है आप देखें दिसंबर 1911 में होती है। कहाँ पे? कलकत्ता में। और यहीं पे पहली बार जनगणमन गाया गया था। इसके साथ ही आप एक चीज और याद रखिएगा कि कलकत्ता अधिवेशन दिसंबर अठारह सौ छियानवे, इसके पहले अठारह सौ छियानवे में जिसके अध्यक्ष रहीमतुल्ला संथानी थे, इस अधि-, इस अधिवेशन में बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा पहली बार वंदे मातरम का गान किया गया था। दोनों याद रखिएगा कि जनगणमन कब गया था, गया था 1911 में, यह भी कलकत्ता अधिवेशन में हुआ था, और वंदे मातरम यह भी कलकत्ता अधिवेशन अठारह सौ छियानवे में हुआ था, वो बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा गाया गया था। आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश के किस जिले की सीमा राजस्थान तथा गुजरात राज्यों को स्पर्श करती है? तो यहाँ पे आप ऑप्शन पहले देख लीजिए, एक सेकेंड, रतलाम, झाबुआ, अलीराजपुर और मंदसौर। तो जो झाबुआ है, झाबुआ की जो सीमा है वो आपका गुजरात और राजस्थान दोनों से लगती है। अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश का चेरापूंजी किस स्थान को कहा जाता है? तो यहाँ का जो पंचमढ़ी है इसे मध्य प्रदेश का चेरापूंजी कहा जाता है। सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला के अंतर्गत इसे पंचमढ़ी, जो कि होशंगाबाद जिले में है, इसको सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान के रूप में मध्य प्रदेश का चेहरा कहा जाता है। अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश में कितने प्रकार की मिट्टियां, मिट्टियों का विस्तार पाया जाता है? तो कुल पांच प्रकार की मिट्टियों का विस्तार यहाँ पर पाया जाता है। ये पांच प्रकार की मिट्टियां कौन कौन सी? काली मृदा, जलोढ़ मृदा, लाल पीली मृदा और लेटराइट मृदा तथा मिश्रित मृदा। अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश में काली सिंध नदी का उद्गम किस जिले से होता है? तो ये मध्य प्रदेश के देवास, मध्य प्रदेश के देवास जिले से इसका उद्गम होता है। तो काली मध्य प्रदेश में विंध्याचल श्रेणी के अंतर्गत देवास जिले के बागली गांव अमोदिया में, अमोदिया से इसका उद्गम होता है। अगला प्रश्न है, नर्मदा जल विवाद के निराकरण के लिए नर्मदा जल विवाद अधिकरण का गठन कब किया गया था? तो इसका गठन जो है अक्टूबर उन्नीस सौ छियानवे में। इसको लेकर विवाद जो है आपका मध्य प्रदेश, गुजरात, महाराष्ट्र और राजस्थान के मध्य में इसको लेकर के विवाद रहा है। अगला है, शहद उत्पादन के लिए कौन सा जिला प्रसिद्ध है? तो शहद उत्पादन के लिए मुरैना जिला जो है ये शहद उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। अगला है, मध्य प्रदेश में राज्य मत्स्य विकास निगम की स्थापना कब की गई थी? तो इसकी स्थापना 1979 में की गई थी, जिसे वर्ष 1999 में समाप्त कर मध्य प्रदेश मत्स्य महासंघ मर्यादित की स्थापना की गई थी, फेडरेशन की स्थापना की गई थी। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 59 पे, मध्य प्रदेश के किस जिले में फेनी मिनी फैन, फैन मिनी कोर अभ्यारण्य स्थित है? तो यह यहाँ के मंडला जिले में स्थित है। वर्ष उन्नीस सौ तिरासी में फैन मिनी कोर अभ्यारण्य की स्थापना की गई थी। अगला प्रश्न है, नंद कुमार सिंह चौहान जिनका हाल ही में निधन हुआ, निम्न में से किस लोकसभा क्षेत्र से संबंधित है? तो ये खांडवा जो लोकसभा क्षेत्र है यहाँ संबंधित है। अगला है, मध्य प्रदेश के किस जिले में बांस का सरकारी शोरूम स्थापित किया गया है? तो इंदौर में स्थापित किया गया है। कहाँ पे? इंदौर में। 2017-18 में मध्य प्रदेश के इंदौर जिले के नौलखा में मध्य प्रदेश का प्रथम बांस शोरूम स्थापित किया गया।
अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश के किस जिले में एल्केलाइड कारखाना स्थापित किया गया है? तो ये कारखाना नीमच जिले में, कहाँ पे? नीमच जिले में स्थापित किया गया है। तो सरकारी अफीम एल्काइड वर्क, वर्कर्स कारखाने को वर्ष उन्नीस सौ, उन्नीस सौ तैंतीस में, 1933 में स्थापित किया गया था, आज़ादी से पूर्व ही। अगला प्रश्न है, बांस लोकगीत किस क्षेत्र में गाया जाता है? तो जो बांस लोकगीत है ये आपका मध्य प्रदेश के बघेलखंड क्षेत्र में गाया जाता है। तो इसे, इसमें गायक, रागी और वादक प्रमुख होते हैं। अगला है, देश का पहला प्राइवेट रेलवे स्टेशन कौन सा है? तो ये मध्य प्रदेश का हबीबगंज है। मध्य प्रदेश का हबीबगंज जो है इसे बंसल ग्रुप वाला को 45 वर्ष की लीज पर दिया गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, 69 नंबर, क्वेश्चन नंबर sixty, sorry, 65, Madhya Pradesh के निम्न में से किस जिले में आयुर्वेद चिकित्सा महाविद्यालय स्थित नहीं है? तो सागर जिले में स्थित नहीं, जबकि उज्जैन, बुहार, बुरहानपुर और रीवा में स्थित है। मध्य प्रदेश में कुल 7 आयुर्वेदिक चिकित्सा महाविद्यालय स्थित है। आगे चलते हैं, मध्य प्रदेश की जनगणना हेतु सर्वे, सर्वोच्च जनगणना प्राधिकारी कौन है? तो जो राज्य निर्वाचन आयुक्त होता है यही सर्वोच्च जनगणना प्राधिकारी होता है। आगे चलते हैं, अगला है, वर्ष 2011 की जनगणना मध्य प्रदेश के दृष्टिकोण से किस क्रम की जनगणना थी? तो यहां पर आप देखें तो ये जो है पंद्रहवें, पंद्रहवें नंबर की जनगणना थी। वर्ष 2011 की जनगणना के अंतिम आंकड़े 30 अप्रैल 2013 को जारी हुए और मध्य प्रदेश की प्रथम जनगणना वर्ष 1881 में मानी जाती है। अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश में कितने प्रतिशत आदिवासी नगरों में निवास करते हैं? तो 6.8% आदिवासी 2011 की जनगणना के अनुसार 6.8% आदिवासी वो नगरों में निवास करते हैं। आगे देखें, निम्न में से क्या भील जाति से संबंधित है? जो भील जनजाति है तो भोपा, गमेती, दापा, ये तीनों ही तीनों भील जनजाति से संबंधित हैं। तो ये कैसे संबंधित है? जो झाड़ फूक करने वाले होते हैं इस भील जनजाति से संबंधित, उन्हें भोपा कहा जाता है। जबकि भीलों के गांव के मुखिया को गमेती कहते हैं। जबकि जो कन्या का मूल्य वर पक्ष के द्वारा दिया जाता है उसे, उस मूल्य को क्या कहा जाता है? दापा कहा जाता है। अगला है, मध्य प्रदेश की बैगा जनजाति में शहद पीने का पर्व मनाया जाता है। कितने वर्षों बाद मनाया जाता है? तो ये कुल नौ वर्षों बाद, नौ वर्षों बाद मनाया जाता है और यह पर्व जो है प्रेम पर्व के रूप में मनाया जाता है। अगला है, किस जनजाति का मूल, मूल पेशा जो है वो कृषि है? तो जो गोंड जनजाति है इनका मूल पेशा कृषि, किसान तथा कृषि मजदूरी करना है। अगला है, परमार वंश की स्थापना किस शासक ने की थी? परमार वंश की स्थापना उपेंद्र के द्वारा की गई थी। तो परमार वंश मध्यकालीन भारत का अग्नि वंश या क्षत्रिय राजपूत राजवंश था। इसकी स्थापना मालवा क्षेत्र में उपेंद्र या कृष्णराज के द्वारा, इनका दूसरा नाम कृष्णराज था, इनके द्वारा की गई थी। अगला प्रश्न देख लेते हैं, निम्न में से किस लोकगीत की विषय वस्तु राधा कृष्ण प्रेम के के प्रेम प्रसंग पर आधारित है। तो देवारी गायन जो होता है ये राधा कृष्ण के प्रेम प्रसंग पर स्थित है, मतलब प्रेम प्रसंग पर आधारित है। ये गायन जो दोहों पर केंद्रित होता है और मुख्य रूप से दिवाली के अवसर पर गाया जाता है। अगला है मिट्टी के घड़े में निम्न में से किस क्रिया के, के कारण जल ठंडा रहता है? तो वाष्पीकरण या इवोपरेशन के द्वारा इसमें जल ठंडा रहता है। अगला प्रश्न है, सूर्य की सतह का तापमान कितना होता है? तो 6000 केल्विन, 6000 केल्विन होता है। अगला है, तारा मछली या स्टार फिश निम्नलिखित किस संघ का प्राणी है? तो तारा मछली मछली जुड़ा हुआ है, परंतु ये मछली नहीं होती बल्कि इकाइनोडर्मेटा संघ की प्राणी है। अगला है, दुग्ध प्रोटीन को पचाने वाला एंजाइम कौन सा? तो रेनिन जो होता है ये दूध को पचाने वाला एंजाइम होता है। अगला है, निम्नांकित भोजन में से किस से प्रति ग्राम सर्वाधिक ऊर्जा प्राप्त होती है? तो यहाँ पे आप ऑप्शन देखिए, पहले ऑप्शन में प्रोटीन, वसा, कार्बोहाइड्रेट, विटामिन है। तो वसा जो होता है इससे सर्वाधिक ऊर्जा मिलती है, प्रति ग्राम सर्वाधिक इससे ऊर्जा प्राप्त होती है। अगला है, नोवाक जोकोविच जो कि टेनिस के खिलाड़ी हैं, ये किस देश संबंधित? तो ये सर्बिया देश से संबंधित रहे हैं। साइकिलिंग का जो खेल परिसर होता है जहाँ पे इसको खेला जाता है, इसे क्या कहा जाता है? इसे बेला ड्रम कहते हैं, बेलो ड्रम कहते हैं। अगला है, भारतीय संविधान को किसके द्वारा अपनाया गया था? तो संविधान सभा के द्वारा अपनाया गया था ग्यारहवें अधिवेशन के बाद 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस खिलाड़ी को वर्ष 2020 है तो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार प्राप्त हुआ है? तो रानी रामपाल जो कि हॉकी संबंधित खिलाड़ी हैं, इन्हें दिया गया था। तो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार 2020 जो है पांच लोगों को दिया गया। कौन कौन? रोहित शर्मा जो क्रिकेट संबंधित हैं, विनेश फोगाट पहलवान पहलवानी संबंधित हैं, रानी रामपाल हॉकी संबंधित, मनिका बत्रा टेनिस टेबल से संबंधित हैं और मरियप्पन थंगावेलु ये पैरा एथलेटिक्स ऊंची कूद से संबंधित हैं। इन पांच लोगों को दिया गया था। अगला है, निम्न में से किस अनुच्छेद के अंतर्गत निर्वाचन आयोग के अध्यक्ष व सदस्यों को हटाने की प्रक्रिया का वर्णन किया गया है? तो अनुच्छेद 324 5 के अंतर्गत इस प्रक्रिया का वर्णन है। अगला है, राष्ट्रीय मतदाता दिवस पहली बार किस वर्ष मनाया गया था? तो राष्ट्रीय मतदाता दिवस पहली बार जो है वर्ष 2011 में मनाया गया था और यह प्रत्येक वर्ष 25 जनवरी को मनाया जाता है। अगला है, voter veri verifiable paper audit trail VVPAT का प्रयोग पहली बार कहाँ किया गया था? तो इसका प्रयोग जो है पहली बार आपका नागालैंड के चुनाव में किया गया था। तो वर्ष 2013 में नोक्सेन नागालैंड विधानसभा में इसका प्रयोग पहली बार होता है। अगला है 86 नंबर, मध्य प्रदेश में विंध्य क्रम की चट्टानों में लाल बलुआ पत्थर से किस ऐतिहासिक इमारत का निर्माण हुआ है? तो यहाँ का जो सांची स्तूप है, जो मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में स्थित सांची स्तूप है, ये इसके अलावा सतना जिले के भरहुत स्तंभ, ग्वालियर किले का निर्माण, इन तीनों का निर्माण जो है लाल बलुआ पत्थर से किया गया है। अगला प्रश्न, लोक सेवा सदस्य नियम उन्नीस सौ उनहत्तर के अनुसार लोक सेवा आयोग के सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? यहाँ सदस्यों की बात कर रहा है तो अध्यक्ष के अतिरिक्त दस सदस्य हो सकते हैं। अध्यक्ष को लेकर देखें तो कुल ग्यारह हो जाएँगे। आगे देखें, प्रख्यात कृत्रिम बुद्धिमत्ता प्रोडक्ट या इमिनियंट आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस प्रोजेक्ट इसमें से कौन कौन से हैं? तो गूगल, अलेक्सा, सीरी, ये सभी के सभी ये कृत्रिम बुद्धिमत्ता प्रोडक्ट प्रोजेक्ट हैं या प्रोडक्ट हैं। तो डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला है चालक रहित कारों के उदाहरण कौन से हैं? तो वेयम, मॉडल एक्स, मॉडल थ्री, ये तीनों के तीनों ही चालक रहित कारों के उदाहरण हैं। अगला है प्रोलाग, प्रोलाग भाषा जो है कंप्यूटर संबंधित, ये कब विकसित हुई? तो ये इसको 1927 में विकसित किया गया। अगला है क्वेश्चन नंबर 91 पे चलते हैं। तो 91 है आपका, मध्य प्रदेश के कुल कृषि क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत हिस्से में तिलहन की खेती होती है? तो कुल इकतालीस परसेंट, सॉरी कुल उनतीस परसेंट हिस्से में तिलहन की खेती होती है। देखिए मध्य प्रदेश में कुल कृषि क्षेत्रफल में सर्वाधिक क्षेत्र, क्षेत्र के अंतर्गत अनाज का उत्पादन होता है। कुल अनाज का उत्पादन इकतालीस परसेंट जो क्षेत्रफल है, ठीक है, कृषि से संबंधित जो क्षेत्र है उसमें इकतालीस परसेंट पे अनाज का होता है, उनतीस परसेंट पे आपका तिलहन पे होता है, इसके बाद दलहन तीसरे नंबर पे है इक्कीस परसेंट दलहन का, और आपका छः परसेंट पे उद्यानिकी हॉर्टिकल्चर और तीन परसेंट पे वाणिज्यिकी कॉमर्शियल खेती की जाती है। आगे चलते हैं, थ्री माइल आईलैंड दुर्घटना किस देश से संबंधित है? तो ये आपका अमेरिका से संबंधित है। पेंसिल्वेनिया यहाँ का जो एक राज्य है, यहाँ में थ्री माइल द्वीप परमाणु ऊर्जा उत्पादन केंद्र पर यह घटना होती है। कब होती है? 1979 में। यह अमेरिका की सबसे बड़ी दुर्घटना थी। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न है कि भारत की सर्वाधिक अवसाद का परिवहन करने वाली नदी कौन सी है? तो गंगा नदी जो है सर्वाधिक अवसाद का परिवहन करती है। अगला है, किस अनुच्छेद के अंतर्गत नियंत्रक महालेखा परीक्षक द्वारा राज्यों हेतु प्रारूप तैयार किया जाता है? तो अनुच्छेद 150 के अंतर्गत, जबकि अनुच्छेद 148 में क्या है? 148 के अंतर्गत भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक का वर्णन किया गया है। एक सौ उनचास के अंतर्गत नियंत्रक, नियंत्रण एवं महालेखा परीक्षक के कार्यों का वर्णन किया गया है और अनुच्छेद एक सौ इक्यावन के अंतर्गत सीएजी रिपोर्ट प्रस्तुत करता है, इसकी बात कही गई है। अगला है, किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति द्वारा सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्गों की दशाओं की जाँच करना करना ऐसा वर्णन किया गया है? तो अनुच्छेद 340 के तहत किया गया है और वर्ष उन्नीस सौ तिरपन, नाइनटीन फिफ्टी थ्री में काका कालेलकर के अध्यक्षता में प्रथम पिछड़ा वर्ग आयोग की स्थापना की गई थी। अगला प्रश्न है, गीता रहस्य किसकी रचना है? तो ये बाल गंगाधर तिलक के द्वारा लिखी गई रचना है।
97 पे देखें, विश्व खाद्य दिवस के रूप में कब मनाया जाता है? 16 अक्टूबर को विश्व खाद्य दिवस के रूप में मनाया जाता है, क्योंकि हाल ही में केंद्रीय खाद्य मंत्री श्री रामविलास पासवान का निधन हुआ था। अगला है ज्ञानपीठ पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो ये साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है। क्वेश्चन नंबर 99 पे चलते हैं। मध्य प्रदेश राज्य विद्युत मंडल की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो इसकी स्थापना जो है आपका 1950 में की गई थी। तो मध्य प्रदेश राज्य विद्युत मंडल की स्थापना 9 दिसंबर 1950 को होती है और देश का प्रथम विद्युत मंडल था यह। इसका मुख्यालय शक्ति भवन जबलपुर में स्थित है। अगला है गुणसूत्र शब्द के जनक माने जाते हैं। तो वाल्डेयर जो हैं ये गुणसूत्र शब्द के जनक माने जाते हैं। तो इस प्रकार से यहाँ पर हम लोगों ने पूरे 100 क्वेश्चन देखे। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।